लिए हमारे साथ एक बेहद खास मेहमान मौजूद हैं, Meira Kumar जी, पूर्व लोकसभा स्पीकर। आपका बहुत बहुत स्वागत है मीरा जी NDTV India पर। आपका आज जन्मदिन भी है, सबसे पहले आपको जन्मदिन की बहुत बहुत शुभकामनाएं।
बहुत धन्यवाद,
जी
बहुत धन्यवाद आपको।
जी मीरा जी, ये जो पूरा विवाद उठ खड़ा हुआ है, कल PM Modi नए संसद भवन गए और वहां का उन्होंने दौरा किया, अंदर की तस्वीरें सामने आई, उसके बाद कांग्रेस ने इस पर ऐतराज किया है। इस पूरे विवाद को लेकर आपकी पहली प्रतिक्रिया?
देखिए, संसद भवन तो बन गया है और संसद भवन नया जो बना है वो बहुत ही हमारे देश के जो वास्तुकार हैं, कलाकार हैं, राजमिस्त्री है, इंजीनियर हैं और सबसे बड़ी बात हमारे जो श्रमिक हैं वो इतने उत्कृष्ट कोटि के हैं कि मुझे लगता है कि उन्होंने बहुत ही अच्छा काम किया होगा। लेकिन मैं ये भी कहना चाहती हूँ कि मैंने संसद भवन को देखा नहीं है, अंदर से देखा नहीं है, इस पर इसलिए इस पर मैं टिप्पणी करूँ वो उचित नहीं होगा, क्योंकि बिना देखे हुए मैं क्या टिप्पणी करूँ।
जी। जी।
और इस पर विवाद की बात यह है कि कुछ लोगों के मन में, बल्कि काफ़ी लोगों के मन में ये संशय है कि इतिहास के साथ कुछ बदलाव किया जा रहा है। तो जिनके मन में ये संदेह उठ रहा है उनको आश्वस्त करना भी एक जिम्मेदारी बनती है कि ऐसा नहीं किया जा रहा है।
आप स्पीकर रही हैं, आपने जो मौजूदा संसद भवन है इसमें पाँच साल तक सफलतापूर्वक लोकसभा का संचालन भी किया। आपने देखा होगा कि कई तरह की दिक्कतें आती हैं, जो जगह है उसको लेकर के भी प्रश्न उठते रहे। ये जो इमारत अभी है इसको सौ वर्ष पूरे हो जाएंगे, उन्नीस सौ सत्ताईस में इसको कमीशन किया गया था, तो उस लिहाज से क्या आपको लगता है कि एक नए संसद भवन की जरूरत थी या फिर ये एक फिजूल खर्ची है जैसा कि कांग्रेस के जयराम रमेश कह रहे हैं?
देखिए, मेरा ये सौभाग्य रहा है कि मैं दस वर्ष की उम्र से ही संसद में जाती रही हूँ। उस समय मैं दर्शक दीर्घा में बैठती थी, फिर बाद में मैंने वहाँ पर बहुत देश के बड़े-बड़े नेताओं को, जो स्वतंत्रता सेनानी थे, जिन्होंने देश का निर्माण किया, उनको देखा संसद में। बाद में मैं खुद सांसद बनी और वहाँ लोकसभा में बैठी, फिर मंत्री बनी तो लोकसभा में भी बैठी और राज्यसभा में भी जाने का मौका मिला। फिर आपको धन्यवाद देती हूँ, आपने कहा कि मैंने वहाँ का संचालन भी किया स्पीकर के रूप में लोकसभा का। तो जब मैं स्पीकर बनी तो मुझे ऐसा लगा कि जो ये हमारी इमारत है उसमें और बहुत से कर्मचारी हैं, अधिकारी हैं, कार्य का विस्तार हो रहा है, इसलिए और स्थान की आवश्यकता है।
लेकिन साथ साथ मैं ये भी चाहती थी कि हमारी जो ऐतिहासिक इमारत है उसको किसी प्रकार की क्षति ना पहुंचे और हम उसको बचाए रखें। अब तो नई इमारत बन गई है, अब जो हमारी अब मौजूदा जो पुरानी इमारत है जो अब 1927 में कमीशन की गई थी, उसको हम किस तरह से उसके इतिहास को भी बचा के रखें, उसको भी बचा के रखें, यह हमारी जिम्मेदारी बनती है। और इतिहास के साथ हम को किसी प्रकार की बद, कोई बदलाव न होने दें, ये भी हमारी जिम्मेदारी बनती है।
और चूंकि आपने इस बात का जिक्र किया, आपने कहा इस बात को कि एक जो स्थान था वो शायद पर्याप्त नहीं था और इसलिए एक नई संसद भवन की आवश्यकता थी। एक पत्र भी जो है आज वो ट्वीट भी किया गया है, एक पुराना पत्र है, आपके स्पीकर रहते वक्त आपके ओएसडी थे, हम दिखाना भी चाहेंगे इस पत्र को, जिसमें यह कहा गया था कि आ, आ, आपने, आपका उसमें जिक्र किया गया कि आपने ये अप्रूव किया है कि एक नया संसद भवन बनना चाहिए और ये पत्र जो है शहरी विकास मंत्रालय को लिखा गया था। तो यानी आवश्यकता तो थी और साथ ही ज़रूरत इस बात की भी थी कि 2026 में जब डिलिमिटेशन होगा और जब संख्या बढ़ेगी लोकसभा की 800 से भी ज़्यादा हो जाएगी, तो उसमें आपको लगता था कि जो मौजूदा संख्या है वहाँ पर पर्याप्त स्थान था बैठने के लिए और इसीलिए ये ठीक हुआ कि एक संसद भवन बना है।
देखिए, अब तो इस बात में जाना अनावश्यक होगा और अप्रासंगिक भी होगा, क्योंकि भवन तो बन गया है और भवन बन गया है और आ, मैं फिर से इस इस बात को दोहराऊंगी कि क्योंकि हमारे जो वास्तुकार हैं, कलाकार हैं, हमारे जो श्रमिक हैं, उन लोगों की मेहनत से बना है। तो हालांकि मैंने इसे देखा नहीं है, मगर मुझे ऐसा लगता है कि ये बहुत सुंदर होगा।
तो आपको लगता है कि जब ये बनाया गया या इसका निर्माण करने का निर्णय किया गया तब बेहतर होता है कि जो विपक्षी पार्टियां हैं उनकी भी राय ली जाती, उनकी भी राय ली जाती कि ये भवन किस तरह से बनना चाहिए। और जहाँ तक पुराने भवन का प्रश्न है जिसको आप चाहती हैं कि वो संरक्षित रहे, उसके बारे में तो शायद सरकार ये कह रही है कि पुराने संसद भवन को संग्रहालय के तौर पर प्रयोग किया जाएगा।
पुराने संसद भवन का की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है हमारे इतिहास में और उस भूमिका को जैसा वो है वैसे ही सुरक्षित रखा जाए, ऐसा हम सब चाहेंगे। और इस उस समय क्या निर्णय लिया गया, निर्णय तो कोई भी नहीं लिया गया और निर्णय ये बात उठी अवश्य थी, निर्णय तक नहीं पहुंची थी, उठी अवश्य थी कि जो उनतीस में बनी थी, उनतीस में जिसे कमीशन किया गया था, वो संसद भवन में कोई क्षति ना पहुंचे और उसको हम ठीक से रखें। और साथ ही कार्य के विस्तार के कारण जो बहुत से अधिकारीगण, बहुत से कर्मचारीगण को रखने की आवश्यकता पड़ गई थी, उनके लिए हम कार्यस्थल के का भी प्रावधान करें। तो ये दोनों ही काम हमें करने थे, इसलिए ये विचार उठा था।
ये बात थी कि महिला आरक्षण अगर होता तो महिला आरक्षण बिल अगर पारित होता और सांसदों की संख्या अगर बढ़ती तो भी एक नए संसद भवन की आवश्यकता थी। ये बात भी आपके कार्यकाल के दौरान आई थी। और जयराम रमेश जो इस बात का आज विरोध कर रहे हैं, उनके बारे में भी कहा गया कि उन्होंने भी एक बार यूपीए सरकार के वक्त ये मांग की थी कि नया संसद भवन बनना चाहिए, क्योंकि जो मौजूदा संसद भवन है इसमें स्थान पर्याप्त नहीं है।
देखिए, अब हम इस विवाद में क्यों पड़ रहे हैं कि क्या हुआ? अब तो नया बन गया है और हमें देखना है कि हम जो पुराना है उसको कैसे अच्छे से सहेज कर रखते हैं और जो नया है उसको कितने अच्छे से उसका इस्तेमाल करते हैं। अब हम उस उस दौर में पहुंच चुके हैं।
दरअसल ये प्रश्न इसलिए बार बार उठ रहा है मीरा जी, क्योंकि आज भी जब ये तस्वीरें आई हैं नए संसद भवन की तो जयराम रमेश की ओर से ट्वीट किया गया, जो मैंने पढ़ करके सुनाया भी था दर्शकों को, और एक तरह से पूरा प्रश्न चिन्ह लगाए लगा रहे हैं इस प्रोजेक्ट के ऊपर कि नया संसद भवन क्यों बनाया गया। और आपको यही बता दें कि जब भूमि पूजन हुआ था तब कांग्रेस पार्टी ने इसका बहिष्कार किया था कार्यक्रम का, और तब भी कांग्रेस पार्टी ने आपत्ति की थी। वो पूरे जो Central Vista प्रोजेक्ट है उससे भी उनको आपत्ति है। इसलिए प्रश्न बार बार उठ रहा है कि क्या वाकई ज़रूरत थी या नहीं थी। और चूंकि आप स्पीकर रह चुकी हैं इसलिए मैं आपसे सीधा ये प्रश्न पूछ रहा हूँ कि आपके हिसाब से बनाने का फैसला सही है या गलत है?
हाँ, ठीक पूछ रहे हैं मुझसे, ठीक पूछ रहे हैं आप मुझसे। मगर ये जो आपत्ति दिखाई गई थी उस समय, उस समय कोरोना काल था और Central Vista का पुनर्निर्माण हो रहा था और उस पर जो खर्च हो रहा था उसको लेकर के ये आपत्ति थी।
हम्म हम्म
और Central Vista स्पीकर के अंतर्गत नहीं आता है, तो उससे मेरी मेरा जो निर्णय था या मेरी जो राय थी, निर्णय नहीं था, वो एक विचार था, तो उससे ये भिन्न है। Central Vista का जो प्रोजेक्ट है उससे भिन्न है, उस पर जो खर्चा किया गया उसके बारे में आपत्ति उठाई गई थी।
जी बिल्कुल। और ये जो नया संसद भवन बनाया जा रहा है इसके बारे में आपका क्या विचार है? क्या आपके हिसाब से ये फैसला सही है? क्योंकि आने वाले समय में आने वाली पीढ़ियों को जब संख्या बढ़ेगी सांसदों की, जब डिलिमिटेशन कमीशन की रिपोर्ट आएगी तो उसके लिए जब ज़रूरी स्थान चाहिए वो चाहिए था इसलिए, या फिर ये जो पूरा प्रोजेक्ट बनाया गया आर्किटेक्चर उसका है उसको लेकर के भी आपत्ति, क्योंकि जयराम रमेश को उससे भी दिक्कत है। वो ये कहते हैं कि ये जो नया संसद भवन बनाया गया है इसका जो शेप है, आकार है, वो ठीक नहीं है, और ये जो पेंटागन है अमेरिका का रक्षा मंत्रालय, उससे इंस्पायर्ड होकर के बनाया गया है, इसमें भारतीय कुछ भी नहीं है।
देखिए, आप बार बार एक कांग्रेस के नेता का नाम ले रहे हैं और आप चाह रहे हैं कि मैं उनके वक्तव्य पर टिप्पणी करूं। ये मेरे लिए उचित नहीं होगा। मैं पूर्व स्पीकर रह चुकी हूँ लोकसभा की, और मेरे लिए बिल्कुल भी उचित नहीं होगा कि मैं किसी भी नेता, किसी भी पक्ष के कोई भी नेता के वक्तव्य के ऊपर टिप्पणी करूं।
जी बिल्कुल,
लेकिन मैंने शुरू में ही अपनी राय व्यक्त कर दी कि अब तो नया नया सर
बिल्कुल मीरा जी। लेकिन ये प्रश्न मैं दूसरे तरीके से अगर पूछता हूँ आपसे कि आपने जो तस्वीरें देखी होंगी कल जो आई हैं, वो आपको कैसी लग रही हैं?
<laughs>
आपको लगता है कि ये जो हमारे संसद की मर्यादा है, गरिमा है, जो हमारी भारतीय परंपरा है, स्थापत्य परंपरा है, उसके अनुरूप है ये जो पूरा निर्माण कार्य हुआ है?
देखिए, मैंने कुछ चित्र देखे हैं, उन चित्र के ऊपर मैं कोई एक बहुत बड़ी राय बना नहीं सकती हूँ और जिसको लेकर के मैं आपके आपके इस कार्यक्रम में आपको बहुत विस्तार पूर्वक बताऊं कि मेरी क्या राय है। मैंने तो एक दो चित्र देखे हैं उसके, मैंने संसद को देखा भी नहीं है, मगर मेरी ये स्पष्ट राय है कि मैं मैं इस समय अपने देश के वास्तुकारों को, अपने देश के कलाकारों को, अपने देश के इंजीनियर को, राजमिस्त्री को और सबसे बढ़कर अपने देश के श्रमिकों को की तारीफ़ करती हूँ और उस वो जिस उत्कृष्ट कोटि का काम करते हैं उसके आधार पर मैं ये कह सकती हूँ कि ये Sansad Bhavan अच्छा होना चाहिए।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका मीरा जी।